हेलो स्टूडेंट्स, अब हम कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन है आपके एनसीईआरटी का मिसलेनियस का क्वेश्चन नंबर टेन, दसवां क्वेश्चन है मिसलेनियस का। सो क्वेश्चन है कि प्रूव करना है cot inverse under root one plus sine x plus under root one minus sine x upon under root one plus sine x minus under root one minus sine x equals to prove करना है x by two, x by two. ठीक है, तो यहाँ पर हमने जो आपको प्रॉपर्टीज़ लिखवाई थी, जो सब्सटीट्यूशन लिखवाए थे, जो फार्मूला लिखवाए थे, वो थोड़ा सा शीट को आप देखिए। उसमें आता है जब one plus sine two x, one plus sine two x तो लिखते हैं cos x plus sine x का होल स्क्वायर। यहाँ पे है वन प्लस साइन एक्स, तो cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये अगर आपको ध्यान हो गया तो क्वेश्चन करना ईजी होता है। तो सेम इसे कन्वर्ट किया चारों को, इस अंडर रूट से ये स्क्वायर रूट कैंसिल होगा, तो अंदर बचेगा cos cos x by two plus sine x by two plus cos x by two minus sine x by two और अपॉन में cos x by two plus sine x by two minus cos x by two और plus sine x by two. Bracket लगाया इसलिए था हमने यहाँ पर, जब ब्रैकेट ओपन होगा तो ये माइनस प्लस हो जाएगा, equals to sine x by two sine x by two cancel, cos x by two cancel, तो यहाँ पर हमें मिलेगा cot inverse cos x by two cos x by two two cos x by two upon two sine x by two, two से two cancel, equals to cot inverse cos by sine inverse है ये कॉट एक्स बाय टू, और ये कॉट इनवर्स कॉट होगा एलिमिनेट, तो बच गया ये एक्स बाय टू। ये प्रूव हो गया, सिंपल है, राइट। अब जैसे अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और क्वेश्चन है ये नेक्स्ट क्वेश्चन ही है आपके एनसीईआरटी के मिसलेनियस का question number eleven. Tan inverse under root one plus x plus under root one minus x upon में under root one plus x और plus under root one minus x equal to prove करना है पाई बाय फोर। थोड़ा बुक को रेफर करिएगा। Minus one by two cos inverse one by two cos inverse x, ठीक है, ये प्रूव करना है हमें, तो इसको सॉल्व करते हैं। अब हमें आंसर लाना है कॉस इनवर्स एक्स में, तो यहाँ पे एक्स को मानते हैं कॉस थीटा। अगर यहाँ होता साइन इनवर्स तो हम मानते हैं साइन थीटा, तो वो इजी होता है। So let x equal to cos theta, cos theta. तो ये जो टर्म है वो आ गई tan inverse under root one plus cos theta plus under root one minus cos theta upon under root one plus cos theta, one plus cos theta plus under root one minus cos theta equals to tan inverse. What is 1 plus cos theta? 2 cos square theta by 2. So under root 2 cos square theta by 2. ठीक है, फार्मूलेज अगर आपको याद है तो सब इजी है। Under root two sine square theta by two, one minus cos theta मतलब two sine square theta by two. Double angle formula और हाफ एंगल फार्मूला याद होना चाहिए। अंडर रूट वन तो ये हो गया two cos square theta by two, और ये हो गया हमारा, हम्म, यहाँ माइनस शायद था क्वेश्चन में, माइनस होना चाहिए मेरे ख्याल से, ऊपर माइनस है यहाँ क्वेश्चन में, ऊपर माइनस है, यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर भी माइनस आएगा, यहाँ पर भी माइनस आएगा।
ठीक है। So plus under root two sine square theta by two, so equals to theta inverse root two root two root two root two common आई कटेगा और ये रूट से ये स्क्वायर जाएगा सब में, तो cos theta by two, cos theta by two minus sine theta by two upon में cos theta by two plus sine theta by two. और इसको डायरेक्ट करूँ मैं अगर, तो आपको याद होगा cos theta minus sine theta upon cos theta sine theta, ये आपको लिखवाया हुआ है। तो we can write tan pi by four minus theta by two, pi by four minus theta होता है। ये कैसे किया था लास्ट क्वेश्चन में हमने देखा था, ये कल जब हमने क्वेश्चन किया था तो हमने देखा था इसमें कॉस कॉमन निकाला था, राइट, इज इक्वल्स टू ये टेन टेन गया तो pi by four minus theta by two, तो ये आ गया हमारा answer pi by four minus one by two. What is theta? Theta is equals to cos inverse x, cos inverse x. ये सॉल्व हो गया, प्रूव हो गया। थोड़ा फास्ट किया है क्वेश्चन को और थोड़ा डिस्टर्बेंस भी है वीडियो में, पर आप समझ जाए, ऐसे समझ जाएंगे। और, अ, अब तक हमने जितने भी इन्वर्स के क्वेश्चन किए हैं ये सारे क्वेश्चन, अ, आपको वापस करना चाहिए। और यहाँ पर हम इन्वर्स ट्रिगो फंक्शन का, अ, चैप्टर है वो ख़त्म कर रहे हैं और कल से हम स्टार्ट करेंगे डिफ्रेंशिएशन। तो इसके अलावा आपके पास में इन्वर्स के कोई भी क्वेश्चन कभी भी हो तो आप ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं कभी भी। Okay, so thank you, thank you very much.